अलो गाइज वेल्कम बैक तो अननदर वीडियो और डेली MPPSC MCQ पार्ट नमर नाइन माइनम इस अदित्या दूबे अन इस चेप्टर वी विल लुक फॉरवर्ड तो सम इंपोर्टेंट यदि आप इस चनल में नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि प्रेवियस प्लेलिस्ट जरूर ट्राइ कीजेगा यदि आपको मेरा प्रेयास अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजेगा सबसे पहला कोशन है कि Land of Thousand Lakes नाम से इनमें से किस European कंट्री को जाना जाता है तो इसका सही आंसर है Option A Finland Finland को Land of Thousand Lakes के नाम से जाना जाता है इसके बाद अगर बात कीजाए Thailand की तो ये जाना जाता है Land of White Elephant Land of White Elephant कहा जाता है Thailand को और अगर जापान की बात कीजाए तो इसको बोला जाता है Land of Rising Sun और नौवे की अगर बात कीजाए तो इसको कहा जाता है Land of Midnight Sun तो काफी important point है ये आप याद रखेगा इसका सही आंसर है Option A that is Finland which is known as Land of Thousand Lakes अगला question है कि Israel अपनी border किन देशों के साथ share करता है तो ये आपको पूछा जा सकता है पिछले साल एक question आया था MPPSC में कि Israel की राजधानी Jerusalem को USA ने official declare कब किया तो ये declare किया था 6th of December 2017 को ये आप जानते भी होंगे आप में से काफी लोग ने इसका सही answer भी mark किया होगा तो अभी इसका question ये है कि Israel common border किन देशों के साथ share करता है तो इसका सही answer है option A that is Lebanon, Syria, Jordan and Egypt अब हम map देख लेते हैं ताकि एक understanding अच्छी बन सके तो आप देख सकते हैं कि Israel जो border अपनी share करता है वो करता है Lebanon के साथ then Syria के साथ, Jordan के साथ और Egypt के साथ तो आप ये देख सकते हैं ये important question है याद रखेगा और Israel को means Israel की जो capital Jerusalem को USA ने कब officially declare किया तो वो declare किया था 6 December 2017 Let's move on to next question अगला question है कि Caspian Sea इन में से किस देश के साथ border share नहीं करता तो आपको याद रखना है Caspian Sea border जो share करता है उसकी trick है आप याद करने के लिए कर सकते है जो simple सी trick है जो है Tariq Tariq में T stand करता है तुर्क मेरिस्तान से A stand करता है अजरबाइजान से R stand करता है रेशिया से I stand करता है इरान से और K stand करता है कजाकिस्तान से तो आप easily guess कर सकते हैं कि एराक नहीं है अब कुछ लोगों को confusion होता है एराक और इरान में जब कैस्पियंसी की बात की जाती है तो याद करने के लिए आप याद कर सकते हैं एक ट्रिक निमोनिक्स बना सकते हैं कि कैस्पियंड एंड होता है एंड से A से अजर्बाइजान, R से रश्या, I से एरान and then K से कजाकिस्तान तो ये याद रखेगा आप तारीक इसका एक ओफिशल कोड है एक लर्निंग कोड है, एक निमोनिक है, एक ट्रिक है जो आप रिफर कर सकते हैं और कन्फियूज मत होएगा, एरान और इराक में कैस्पिन सी अपनी बॉर्डर शेयर करता है, एरान के साथ, एराक के साथ नहीं करता है अगला कोशन है कि बाल्टिक सी अपनी बॉर्डर किस देश के साथ शेयर नहीं करता है तो बाल्टिक सी अपनी बॉर्डर किस देश के साथ शेयर नहीं करता है इसका सही answer है आपको मैं पहले trick बता देता हूँ ताकि आप easily guess कर सके इसको option elimination basis पे तो Baltic Sea जो अपनी border share करता है उसकी एक trick आप याद कर सकते हैं trick बड़ी simple है जो कि है route Germany, cell, Poland and Finland तो route Germany, cell, S-E-L-L, Poland and Finland तो route से stand करता है Russia, Denmark, Germany stands for Germany cell की अगर बात की जाए तो वो stand करता है Sweden, Estonia, Latvia और Lithuania, Poland और Finland static है तो आप easily guess कर सकते हैं कि Romania के साथ Baltic Sea अपनी border share नहीं करता है जबकि Estonia, Denmark और Poland के साथ share करता है तो आप easily remember कर सकते है Russia, Denmark, Germany, Sweden, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland and Finland route Germany, cell, Poland and Finland is the trick let's move on to map so that हम ज़्याद अच्छे से understand कर सके है Baltic Sea किन देशों के साथ अपनी border share करता है तो यह है हमारा map आप देख सकते हैं कि Baltic Sea किस देश के साथ अपनी border share करता है मैंने trick बता ही, route Germany, cell, Poland and Finland तो route से Russia, D से Denmark, Germany stands for Germany itself cell से बात करते हैं तो होता है Sweden, Estonia, Latvia और Lithuania और Poland और Finland के अगर बात की जाए तो यह हो गया हमारा Poland और यह हो गया हमारा Finland तो total 9 countries हैं जिनके साथ Baltic Sea अपनी border share करता है यह बहुत important है आप याद रखेगा Let's move on to next question अगला question है कि Horn of Africa में इन में से कौन सा देश शामिल नहीं है तो इसका सही answer है option A that is South Africa अब Horn of Africa को याद करने के लिए easy trick है आप remember के लिए purpose के लिए use कर सकते हैं जो की है seed S-E-E-D तो S स्टेंड करता है Somalia से E स्टेंड करता है Ethiopia से E स्टेंड करता है Eritrea से D स्टेंड करता है जिबूती से तो जिबूती के बारे में एक और fact map आपको बदाना चाहूँगा जो बहुत important है हमारे जो current president है Mr. Ramnath Qobin तो इनकी पहली official visit जो हुई थी वो जिबूती में हुई थी तो याद करने के लिए आप trick यूज कर सकते हैं seed which stands for Somalia, Ethiopia, Eritrea and Jibouti अब हम map देख लेते हैं कि Horn of Africa कहां पे है एफरिका में तो आप यह देख सकते हैं map में यह है Somalia, ठीक है E से Ethiopia, E से Eritrea और D से Jibouti तो इसकी trick हो गई seed, ओके तो यह है हमारा Horn of Africa जो कि African continent का एक important part है So I hope you liked my lesson, अगर आपको कोई और suggestion या recommendation कुछ मेरे को देना है तो आप बिल्कुल comment करके देख सकते हैं आपका बहुत बहुत शुक्री है कि आपने मुझे बहुत ज्यादा support किया online as well as offline और मैं आपको बताना चाहूंगा कि PDF मैंने काफी time से update नहीं करी अपने telegram channel में मैं अभी update कर देता हूं पूरी PDF जितनी भी अभी तक मैंने बनाई हुई है जो लोग नहीं जुड़े हैं वो बिल्कुल join कर सकते हैं telegram channel के साथ okay telegram channel की link है t.me forward slash aditya dhubay mbpsc इसके अलावा आप मुझसे facebook में भी connect हो सकते हैं facebook की link है facebook.com forward slash aditya dhubay mbpsc so that's it for now I hope you are doing well all the very best for your examination good luck